नमस्का आप सभी दर्शकों का स्वागत है आप देख रहे हैं नूश्ट्वेंटी इंडिया और मैं हूँ आपके साथ सुरेंदर स्वोनी किया जा रहा है वहीं दूसरी और धरातल पर कुछ अलगी तस्वीरे नजर आ रही है इन दिनों पुरे शेहर में सिवरेज पाइपलाइन का कार्य प्रगर्ति पर है जगजगा बड़े बड़े गड़ों का अंबार लगा हुआ है वहीं दूसरी तरफ बेहाल सड़के आमजन का सीरदर्द बनती जा रही है जिस कंपनी को सिवरेज लाइन का वर्क ओडर जारी किया है उसी फर्म के द्वारा सिवरेज का कार्य प्रगर्ति पर चलाया जा रहा है जहां पाइपलाइन का कार्य पूर्ण हो चुका है वहां की सड़के बड़े बड़े गड़ों में तब बन चुका है शाम ढलते ही शराबी और जुवारी जमगट लगाते हैं और अयाशी करने जैसी खबरे सामने आ रही है वहीं विशेश सुत्रों के हवाले से मिले जानकारी के अनुसार नगर परिशत के एका दुक का कार्मिक ही रंग मंच में शराब पार्टी करने जैसी सुच जा रहा है कुछ दुकाने घरों में ही बनाए गई है साती सात व्याफसाइक बिजनेस चला कर नगर परिशत को राजस्व का चुना लगाया जा रहा है शेहर के रतला मार्ग पर ही आदा दरजन सदिक मासार की दुकाने संचालित हैं जबकि सारे नियमों को दर किनार और न कुछ कहा कि पिछले दो साल का रेकार्ड देखें आप तो पुराना बैट नए बश्टेंड जो रख्लाम रो रहे हैं वहां पे अवेट मुचर थाने मांसमंटिक दुकाने उसके बाद में मुर्गी पालन के नाम से इतनी दुकाने खुली है जिसका ना तो कोई लाइसेंस सब्सक्राइब कर रहे हैं जिसका ना तो कोई लाइसेंस है और उसके बाद में भी यह बेचने के बाद शायद लेके खुद खा रहे हैं जिसकी जमाभी नहीं करा रहे हैं यह नगर नगर परिशत के कर्मचारियों के आखों की नीचे काम होता है लेकिन हम देखी कर रहे हैं कोई कारवाई नहीं कर रहे हैं इसलिए मैं मान्यव सब्वापत्य मोदे आयुक्त मोदे और स्रीमान कलेक्ट साब करना चाहूंगा यह सारी बतिविद्या बंद कराएं इसके बास लाइसेंस हो वह प्रकार के काम करें और इसके बात और भी है नगर की सब्सक्राइब ना चाहिए फुले में यह वह बहुत हैं यह नहीं है यह सारी बाते हो रही है और पिछले इस दो साल में बोड में शेहर की जंदकी लेलो शेहर की सड़के देलो इतनी हालत खराब है लोग परेशान है और इसमें पिछले जन्मत कराया था दो साल का उसमें भी नगर परिश्यत के कारवाई को लेके लगवग 55% लोगों ने नाराजी विश्क्री थी तो सुना आपने इन दिनों शेहर का हाल बेहाल नजर आ रहा है वहीं इन दिनों शेहर में यातायत सुविधा भी चरमराती हुई नजर आ रहा है वहीं यदि देखा जाये के दावे सिर्फ कागजों तक ही सिमित होते नजर आ रहे हैं वहीं इस पुरे मामले को लेकर नगर परिश्यत आयुक्त प्रभुलाल भापोर से सवाल जवाब जानना चाहा तो मानिनिय मौदे उखड गए वहीं आयुक्त मौदे ने इस गंबिर विशे पर जवाब देना भी सबसे पहले आपका चैनल में स्वागत है जी साथ लगातार सर सुत्रों के हवाले से खबर मिली है कि इन दिनों नगर परिशत का रंग मंच आयाशी और शरावियों का अड़्डा बन चुका है क्या कहेंगे जी इसा तो कोई बात नहीं मेरे पार तो को इसी बात आई जी दूसरा सवाल यह था कि जीस तरीके से लगातार आप शहर को सुंदर भी बना रहे हैं बट जहां पर खुदाई हुई है वहां पर रोडों की काफी गंबिर समश्यारी जिससे आमजन काफी परेशान हो रहा थी सर कब तक आजनता को निजात मिल पाएगी इसा है कि कोई गर प्रोटेक्ट चलता है अभी आप उदेपूर देखो पुरा इस्पार सिटी कुदावा पड़ा हुआ जी एक लोड़ कुटता है शिवरेज की लाइंट है आप इस खुदेगा उसके बाद पानी की लाइंट दे लेगी इसी बार फिर फुदेगा पानी क सहमतों सर एक आखरी और 19 सवाल की जीस तरीके से विनोट टोकिज का मामला हर बाप उठा भी था मुद्दा भी उठा था उसकी जांच के लिए आपने कमेटी भी बनाई है लेकिन ये वही अधिकारी है जिनोंने नियम को दरकिनार करते हुए पर्मिशन दी थी और उन्ही अधिकारियों को जांच कमेटी का सद्श्य बनाया है तो सर ये जांच क्या निस्पक्ष हो पाएगी क्या राहत मिल पाएगी जांच कमेटी बनाई है उसकी रिपोर्ट आईगी दोस्य लोगों एत्कारवाई होगी रिपोर्ट आने तो एक बाएंटेजार के तरो वोट ने सब्काव पारित क्या राग्वी जांच कमेटी बना अबना थिया है तर आपको लग रहा है कि सर इससे कहीं नगर परिशत को राजयस्व का नुकसान हुआ है या हो रहा है कि कमेंटी की रिपोर्ट आएगी जिन पॉइंटों के हमने दिया है इनकी रिपोर्ट आने बात हम इसको पेज़ेंगे जेपोर्ट के लिए तर एक आखरी सवाल रहेगा कि शेहर में लगातार जो है वह मतन और नोन्वेज की दुकाने लगातार बढ़ती जा रही है लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह कि वो दुकाने जो हैं वो घर में संचाली तो एक तरफ कॉमर्शल और एक तरफ बिजनेस तो सर इसको लेकर कि क्या विश्यान रणनीती रहेगी आपकी तो सुना अपने सभापती का दावा वहीं दूसरी और शेहर हाले बेहाल पर शेहर के कुछ जागरुक नागरिकों ने भी अपनी प्रतिक्रियाएं दी आईए सुनाते हैं शेहर के जागरुक नागरिक सुनिल दोसी ने क्या कुछ कहा कि अबादी शेत्र में चलाया नहीं जा सकता है पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड का भी यहां पर ऑफिसर बैठता है लेकिन उसने भी आस्तर करवाई नहीं कि होट्लों में जो कुछ भी मांसाहर वित्रीत होता है उसकी भी जांच नहीं करते हैं स्वास्ते अधिकारी जाकर इस लेकिन नंगरपालिगा ने पिछले सालों से जो है वो लाइसन्स देना बंद कर दिया है किसी तरह की लाइसन्स के साथ साथ जो है वो फॉलूशन कंट्रोल बोर्ड से भी इनको स्विक्राइटि लेनी होती है जो भी मांस विकरेता है उसको अनिवार यह रूप से पॉलू जो है वह कर रहे कर दोड़े आज तक धरातल पे लोगों को पट्टे रित्रित नहीं किये गए घरातल पे लोगों के आवास का जो सिक्रेटिया थी उनका पेशों का वित्रण नहीं हो रहा है काफी लोगों को परेशानी आरी नगर परिशास से लेकिन जो आयूक्त जो है वो अब हाल है बेहाल पर नगर परिशत के कार्मिकों के साथ आयुक्त की कारिप्रणाली पर भी अब गंबीर सवाल्य निशान लगते नजर आ वहीं शेर की जनता को कब तक रात मिल पाती है ये आने वाला समय ही बताएगा ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस ट्वंटी इंडिया